नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं भारत के ऐसे राज्यों के बारे में जहां पास कपास सबसे ज़्यादा संख्या में होता है। तो दोस्तों, आज हम लोग यह बात करने वाले हैं कि कपास का उपयोग क्या होता है, कपास किस तरीके से उत्पादन किया जाता है, कपास किस मिट्टी में होता है, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को लास्ट तक का जरूर देखिएगा और हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को देख लेते हैं और कुछ नया सीख लेते हैं। अगर दोस्तों हम लोग बात करें कपास की, तो कपास दुनिया का सफ़ेद सोने के नाम से जाना जाता है। भारत में प्राचीनतम क्षेत्र में कपास का वर्णन बहुत ही ज़्यादा होता है, क्योंकि दोस्तों कपास भारत में बहुत ही संख्या में उत्पादन किया जाता है, इससे बहुत ही ज़्यादा वस्त्र बनाए जाते हैं। दोस्तों अगर हम लोग सूती वस्त्रों की बात करें तो कपास से इसका निर्यात किया जाता है। इसी तरीके से अगर हम लोग अपने भारतीय संस्कृति की बात करें तो कपास का हिस्सा बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। अगर हम लोग बात करें भारत, चीन और अमेरिका में कपास की खेती सबसे ज़्यादा होती है और यहाँ सबसे ज़्यादा कपास को उत्पादन किया जाता है। और हम लोग आज बात करने वाले हैं भारत के राज्यों के बारे में जहाँ सबसे ज़्यादा कपास उत्पादन किया जाता है। तो अगर हम लोग बात करें राज्य की, तो भारत का पहला राज्य गुजरात है, जो कि जहां सबसे ज़्यादा कपास उत्पादन किया जाता है। भारत में गुजरात एक ऐसा राज्य है जहां सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पास काली मिट्टी पाई जाती है। कपास काली मिट्टी में बहुत ही ज़्यादा होता है और काली मिट्टी में कपास बहुत ही ज़्यादा होता है। इस और दक्षिण गुजरात वाले क्षेत्र में, यहाँ सूरत के इन क्षेत्रों में कपास की, की ज़्यादा खपत होती है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा बड़े बड़े इंडस्ट्री लगे हुए हैं जहाँ कपड़ा का उद्योग ज़्यादा किया जाता है। इसी तरीके से हम लोग बात करने वाले दूसरे नंबर की, तो दूसरे नंबर पे आता है महाराष्ट्र। जैसे दोस्तों महाराष्ट्र को सही मायने में देखें तो यह पिछले महाराष्ट्र में गुजरात को कपास की खेती के रूप में जाना जाता है। इसी तरीके से हम लोग तीसरे नंबर की अगर बात करें तो तीसरे नंबर पे आता है तेलंगाना। तेलंगाना राज्य कपास के मामले में काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ चुका है, लेकिन दोस्तों यह भारत में तीसरे नंबर पे आता है और इन तीनों राज्यों में कपास बहुत ही ज़्यादा संख्या में होते हैं। लेकिन दोस्तों होते तो सभी राज्यों में, लेकिन जितनी संख्या में इन सभी राज्यों में होते हैं उतना और राज्यों में नहीं हो पाते हैं। तो आपको इस जानकारी मिल गई होगी कि भारत में किस किस राज्य में सबसे ज़्यादा कपास होता है। तो मेरी इस वीडियो में आपको कुछ नया सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।